Hello, welcome to study classes. तो जैसा कि आप लोग जानते हैं आज है फर्स्ट जनवरी, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। एंड आज से हम लोग क्लास ट्वेल्व की NCERT हिस्ट्री शुरू करने वाले हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे मुझे, इंस्टाग्राम में भी बहुतों के मैसेज आए थे कि दीदी क्लास ट्वेल्व का हिस्ट्री आप शुरू करवा दीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, नोट्स बनाए हैं आप लोगों के लिए खुद से, ठीक है। बड़ी मेहनत लगी है मुझे, दोबारा पढ़ना पड़ा चीज़ों को, फिर से छाँट छाँट के मैंने MCQs तरीके से नोट्स बनाए हैं आप लोगों के लिए। तो इससे क्या होगा, आप लोगों को समझने में आसानी होगी, MCQs कैसे आते हैं वो भी समझ आ जाएगा। तो दो फायदे होंगे। तो आप लोगों को काम ये करना है कि पहले इस वीडियो को आप लोगों को एक से दो बार देख लेना है, ठीक है। एक से दो बार इस वीडियो को देख लो एंड देन आप लोगों का जो टेक्स्ट है बुक में उसको सही से पढ़ो, ठीक है। अगर ये तीन बार, तीन बार से चार बार कर लेते हो, इस वीडियो को दो बार देख लिए, दो बार पढ़ लिए बुक को, तो अगर तीन चार बार पढ़ लेते हो ना तो एकदम पूरा का पूरा चैप्टर आप लोगों को अच्छे से कवर हो जाएगा, ठीक है। फिर MCQs लगाना, फिर आप लोग, आप लोग MCQs भी अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। चलिए अब बिना किसी टाइम वेस्ट के आगे बढ़ते हैं। मैं धीरे-धीरे चीज़ों को समझाते जाऊंगी। एक पृष्ठभूमि हम लोग समझेंगे पहले, हड़प्पा सभ्यता क्या है, सभ्यता क्या होता है, हड़प्पा कहाँ स्थित था। तो सबसे पहले आप लोगों का चैप्टर जो है ईंटें मनके तथा अस्थियाँ, ठीक है। ईंटें, ईंटें आप लोगों को पता है, मनके भी पता होगा और अस्थियाँ भी पता होगा। अस्थियाँ मतलब हड्डी होता है ना, अस्थियाँ। तो आप लोग क्लास ट्वेल्व में आ चुके हैं अब, तो आप लोग अच्छे अच्छे शब्दों का अगर प्रयोग करते हैं, जैसे हड्डियों के स्थान पर अस्थियों का प्रयोग करते हैं, तो वो आपके लिए बेहतर होगा। आप जैसे जैसे क्लास में आगे बढ़ते जाएंगे आप लोगों के लिए ये इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि आप लोग शब्द का लेवल को अच्छा बनाएं, ठीक है। तो जैसा कि मैं बताना चाहूँगी पहले कि सभ्यता क्या होता है। देखिए सभ्यता क्या होता है कि जैसे हम, अगर मैं अपनी भाषा में समझाऊँ, हम अपने भाषा में चीज़ों को जितना समझे उतना बेहतर है। तो सभ्यता क्या है, हमारा एक दिनचर्या है, रूटीन है। सुबह उठते हैं, नहाते हैं, फिर पूजा करते हैं। तो ये हमारी क्या है, ये हमारी एक संस्कृत, संस्कृति है, ये हमारी सभ्यता है। इंडियन कल्चर में हम देखते हैं कि सुबह उठ के लोग पूजा पाठ करते हैं, फिर उसके बाद नाश्ता करके फिर अपने काम पे जाते हैं। तो एक जो रूटीन चलता है हमारे इंडिया में, कहीं भी किसी भी जगह, तो उस, उसी को हम लोग सभ्यता कहते हैं, कल्चर कहते हैं, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे पहले विकास होता है इंडिया में, आप सभी को पता होगा, ये बात नहीं पता है तो समझ लो। जो सबसे पुरातन सभ्यता है इंडिया की वो है हड़प्पा सभ्यता। ये पृष्ठभूमि आप लोग समझ लिए।
अब हड़प्पा सभ्यता जो है, इस वीडियो को अगर दो बार देख लेते हो तो सही रहेगा आप लोगों के लिए, मैं बार बार कह रही हूँ। तो जो हड़प्पा सभ्यता का समय था वो 2600 ईसा पूर्व से लेकर 1900 ईस्वी पूर्व तक था, ठीक है। ये आप लोगों को बेहतर ढंग से समझ लेना है, याद कर लेना है। एमसीक्यूज में बार बार पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का समय क्या था, तो 2600 ईस्वी पूर्व। अच्छा, यहाँ पे ईस्वी नहीं है, ठीक है, ईस्वी पूर्व है। ईस्वी पूर्व आप लोगों को पता होगा, ईसा मसीह का जब जन्म होता है इसके पहले के समय को हम ईस्वी पूर्व में देखते हैं और बाद के समय को ईस्वी में देखते हैं। तो ईसा मसीह के ठीक छब ईसा मसीह के जन्म के ठीक 2600 ईस्वी पहले ईस्वी पूर्व में हड़प्पा सभ्यता का उदय हम लोग देखते हैं और 1900 ईस्वी पूर्व तक आते आते उसका पतन भी हमको देखने को मिलता है, ठीक है। ये बात समझ आ गई। तो अब बात करते हैं उपनाम। हड़प्पा सभ्यता को हम सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। क्यों जानते हैं भाई? क्योंकि हड़प्पा सभ्यता का जो विकास हुआ था, अगर आप लोग मैप देखें, आप लोगों के बुक में दिया हुआ है, तो मैप में इंडिया में जहाँ पे सिंधु घाटी बहती है, जहाँ पे सिंधु घाटी बहती है वहाँ पे हड़प्पा सभ्यता का विकास हुआ है। हड़प्पा सभ्यता का कहाँ विकास हुआ है? सिंधु नदी के किनारे। बस मोटा मोटी तरीके से ये समझ लीजिए कि हड़प्पा सभ्यता का विकास सिंधु नदी किनारे हुआ है, जिसके कारण हम हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं, ठीक है। अब अगर आप लोगों को एक क्वेश्चन में ये पूछ लिया जाए घुमा के कि भाई सिंधु घाटी सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं, ये MCQ और आप लोगों के लॉन्ग क्वेश्चन में भी काफ़ी बार पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं। तो देखिए, हड़प्पा सभ्यता तो अब बहुत बड़ा था, इसमें कई शहर होंगे, है ना, कई इम्पोर्टेंट शहर होंगे, कई छोटे बड़े शहर होंगे, लेकिन जब पूरे सभ्यता की खोज हुई तो सबसे प्रथम जो शहर खोजा गया वो हड़प्पा खोजा गया, जिसके कारण इस पूरे सभ्यता को, जिसके कारण इस पूरे सभ्यता का नामकरण हड़प्पा के नाम से किया गया। तो अगर किसी ने पूछा आपसे कि सिंधु घाटी सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं, तो आप लोग बता सकते हैं कि इस पूरे सभ्यता में जो सबसे प्रथम खोजा गया शहर था वो हड़प्पा था, जिसके कारण इस पूरे सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> शीर्षक टू शीर्षक मैं समझाऊंगी आप लोगों को। जो पहला शीर्षक है आप लोगों का NCERT बुक में देखिए, मैं पेज संख्या बता देती हूँ, NCERT पेज संख्या है दो। तो पहले मैं आप लोगों को आरंभ बताना चाहूँगी कि किस प्रकार से इस सभ्यता का आरंभ होता है, ठीक है, मतलब उसकी पृष्ठभूमि, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहला है कि ये सभ्यता नगरीय सभ्यता थी।
देखिए, एक नगरीय सभ्यता होती है, एक ग्रामीण सभ्यता होती है। ग्रामीण जैसे कि आज हमारे इंडिया में भी बड़े-बड़े शहर हैं और छोटे-छोटे गांव हैं। तो गांव में हम लोग देखते हैं कि उतनी चीज़ें आधुनिक और विकसित नहीं हुई है। वही छोटा सा बाज़ार है, छोटे स्कूल्स हैं, कच्चे मकाने हैं, ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं है, हॉस्पिटल्स नहीं है, बिल्डिंग्स नहीं है, मॉल्स नहीं है। लेकिन वहीं पे अगर शहर में चले जाए तो टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ चुकी है, साधन वहाँ पे पर्याप्त मात्रा में होते हैं। बड़े-बड़े शहरों में ट्रेन है, बसेस हैं, मॉल्स हैं और विकसित भी काफ़ी अच्छी कर गई है, अच्छे स्कूल्स हैं, अच्छे हॉस्पिटल्स हैं, तो उनको हम नगर कहते हैं। तो ये जो सभ्यता थी नगरीय सभ्यता थी, ठीक है। ये देखिए, ये एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि यह हड़प्पा सभ्यता जो थी वो पहली सभ्यता थी, हमारी देश की सबसे पहली सभ्यता हड़प्पा सभ्यता थी। और पहली सभ्यता ही जो थी वो नगरीय सभ्यता थी, यानी बहुत आधु आधुनिकीकरण ये सभ्यता रही, बहुत चीज़ों का विकास हुआ, लोग विकसित थे अपनी सोच से, अपने दृष्टिकोण से, अपने नीति रीति विचार से, ठीक है। तो ये सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। ये एमसीक्यूज में पूछ लिया जाता है। अब देखिए, इस जाहिर सी बात है कोई सभ्यता होगी तो उसमें लिपि तो होगा ना। जैसे कि यही मान लीजिए, ये हम लोग हिंदी, हिंदी किसमें लिखते हैं? देवनागरी लिपि में लिखते हैं। इंग्लिश किसमें लिखते हैं हम लोग? इंग्लिश रोमन लिपि में लिखते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता की भी अपनी लिपि रही, अपने चिन्ह रहे हैं, ठीक है, ठीक है। लेकिन क्या हुआ है कि हम अभी भी उस लिपि चिन्ह को पढ़ने में असक्षम है। मतलब उस टाइम पे किस तरह से लिपियों का प्रयोग होता था। मान लीजिए ऐसी कोई एक लिपि है, जैसे आप लोगों के बुक में दिया हुआ है, एक मिनट, आप लोगों के बुक में दिया हुआ है कि ऐसी एक लिपि है, या फिर मान लीजिए ऐसी ही एक कोई लिपि है, जैसे कि हम लोग क लिखते हैं, ठीक है, क लिखते हैं, ये हो गया। अब वहाँ पे मान लीजिए एक ऐसी लिपि है, एक ऐसी लिपि है, तो इसको क्या कहेंगे, हमने अभी तक इसको नहीं समझा है। लिपि चिन्ह को अभी तक हम पढ़ पाने में, उसको समझ पाने में असक्षम है, ठीक है। अब पुरा वस्तुएं क्या होती है, सबसे पहले तो ये समझिए। पुरा वस्तुएं यानी पुरानी वस्तुएं जिसके माध्यम से हम इतिहास का पता लगाते हैं, ठीक है। अब इतिहास का पता लगाते हैं हम कैसे हैं, मान लीजिए कि अगर कोई इतिहास लिख के गया है, ठीक है, कोई साहित्य में लिख के गया उस दौरान या फिर कुछ बाद, मतलब हड़प्पा सभ्यता जिसने देखी है थोड़ी बहुत, जिसने उस काल को जिया है और वो कुछ दिन कुछ साल बाद जाके कुछ काल के बाद वो लिखता है अपनी किताब में, अपनी डायरी में कि हड़प्पा सभ्यता में ये ये चीज़ें, ये ये चीज़ें उपलब्ध थी, ठीक है। और उसकी वो डायरी हमें आज मिल जाती है, उसका वो किताब, उसका साहित्य हमें अगर मिल जाता है तो वो पुरावस्तु कहलाती है।
तो अगर उसकी हमें डायरी, उसका साहित्य मिल जाता है तो हम लोग पता लगा सकते हैं कि उस दौरान उस काल का इतिहास कैसा रहा। तो उसे हम पुरावस्तु कहते हैं और पुरावस्तु इसी तरीके से हमारी मदद करता है इतिहास को समझने में। ठीक है, अब क्या क्या पुरावस्तु हमारे सामने आती है? आवास, उसका हड़प्पा सभ्यता में किस प्रकार से लोग अपने आवासों को बनाते थे। मृदभांड यानी मिट्टी का जो घड़ा होता है, घड़ा टाइप का होता है, उसको मृदभांड कहा जाता है। आभूषण, आभूषण सबको पता है, मोहर जो सिक्के होते हैं उसको मोहर कहा जाता है। और औजार, देखिए पहली सभ्यता रही उस दौरान, देश की प्रथम सभ्यता होने के बावजूद उस सभ्यता में लोग मोहर का प्रयोग करते थे, यानी रुपए पैसे इतना विकसित था उस दौरान लोगों की मानसिकता, लोगों की बुद्धि कि लोग मोहर का प्रयोग करते थे, लोग औजार का प्रयोग करते थे, लोगों ने आवास तक बना लिया था। ये कितने अपने आप में अनूठी चीज़ है, सोच लीजिए। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हड़प्पा की खोज किसने की? एमसीक्यूज में ये क्वेश्चन बार बार पूछ लिया जाता है। मैं देखिए आप लोगों को कहानी की तरह समझा रही हूँ, part to part, part to part important facts ही समझाऊंगी, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो तो बनाना नहीं है, ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें आप लोगों के दिमाग में अभी रहेंगी भी नहीं। पहले पहले आप लोग इतिहास को इतना बृहद तरीके से पढ़ रहे हैं, तो मैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताते जाऊँगी और जहाँ पे MCQs ज़रूरी हैं, जो बार बार MCQs पूछे जाते हैं, उसको मैं एक दो बार दोहरा दूँगी। ठीक है, तो बार बार पूछा जाता है कि हड़प्पा की खोज किसने की, तो आप लोगों को याद रखना है हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने की 1921 में। ठीक है, हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में की। अब देखिए, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि हड़प्पा सभ्यता सिंधु नदी घाटी के किनारे अवस्थित था। अब अगर पूछ लिया जाए कि हड़प्पा शहर, सिर्फ और सिर्फ हड़प्पा शहर की बात की जाए, हड़प्पा शहर किस नदी के किनारे था, तो रावी नदी के किनारे था। हड़प्पा सभ्यता और हड़प्पा शहर में आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना। हड़प्पा सभ्यता उस पूरे सभ्यता की बात हो रही है। हड़प्पा सभ्यता में बहुत सारे क्या होंगे, बहुत सारे शहर आ जाएंगे। ठीक है, मान लीजिए मोहनजोदड़ो आ गया, कालीबंगन आ गया, ठीक है, लेकिन अगर हड़प्पा शहर की बात की जाए तो सिर्फ और सिर्फ हड़प्पा ही आएगा और हड़प्पा शहर रावी नदी के किनारे अवस्थित था। और आज हड़प्पा शहर कहाँ है, अगर आज वर्तमान समय की बात करें तो अगर देखें आप लोग मैप में अपने आपके बुक में दिया गया है, NCERT किताब उठाइए, देखिए, एक साइड में आप लोग किताब रखिए और इस वीडियो को भी सुनते जाइए। तो हड़प्पा जो है अभी पाकिस्तान में है। कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। तो ये भी याद रखना है, हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में की। हड़प्पा शहर रावी नदी के किनारे स्थित है और वर्तमान में अभी पाकिस्तान में है। ठीक है, अब चलिए दूसरा जो पॉइंट है आप लोगों के किताब में है वो है निर्वाह के तरीके। निर्वाह के तरीके मतलब लोग अपना जीवन यापन किस तरह से चलाते थे, खान पान में क्या खाते थे, वस्त्र कैसे पहनते थे, खान पान में खाते थे तो उसकी फसल कैसे उगाते थे वो लोग, ये हमें जानना है निर्वाह के तरीके में, ठीक है। अगर आप लोग शीर्षक में बड़ा ध्यान दीजिएगा, शीर्षक आप लोगों के बुक में बहुत अच्छे से दिया गया है, निर्वाह के तरीके, कृषि प्रौद्योगिकी कैसी रही, तो ऐसे करके शीर्षक दिया हुआ है। अगर आप लोग शीर्षक समझ जाते हैं तो मेन पॉइंट्स जो है, मेन फैक्ट्स जो है वो भी समझ जाइएगा। तो सबसे है कि फल, अगर मान लीजिए फल खाते थे, सब्जी खाते थे, तो वो कहाँ से प्राप्त करते थे वो लोग? पेड़ पौधे से प्राप्त उत्पाद। तो निर्वाह के तरीके में सबसे पहला पॉइंट हो जाएगा पेड़ पौधे से प्राप्त उत्पाद ही वो लोग ग्रहण करते थे। वो लोग मछली का आखेट यानी मछली का शिकार, शिकार मछली को पकड़ना भी जानते थे, ठीक है। तो पेड़ पौधे से प्राप्त करते थे, आखेट करते थे, आखेट मतलब शिकार होता है, ठीक है, शिकार, मछली का शिकार करते थे। अनाज, उस दौरान कौन कौन से अनाजों के बारे में उन लोगों को पता था? जौ, दाल, गेहूं, सफ़ेद चना। अब आप लोग कहेंगे कि इतिहासकारों को कैसे पता उस दौरान, छब्बीस सौ ईस्वी पूर्व पहले की बात है, इतने साल इतने काल पहले की बात है, तो हम आज घर बैठे ये कैसे कह सकते हैं भाई कि आ, वो लोग क्या कहते थे, हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या खाते थे, क्या नहीं खाते थे, कहाँ से प्राप्त करते थे, मछली पकड़ते थे नहीं पकड़ते थे, हमें कैसे पता। देखिए <clears throat> क्या है ना कि जब इतिहासकारों ने हड़प्पा सभ्यता की खोज शुरू की तब उन्हें जौ के कुछ जौ के जो बीज होते हैं ना वो मिले, दाल के दाल के कुछ साक्ष्य प्राप्त हुए, गेहूं के साक्ष्य प्राप्त हुए, मिट्टी में सफ़ेद चना के साक्ष्य प्राप्त हुए। तो उन लोगों को लगा कि हाँ ये लोग जो थे इन चीज़ों का, इन खाद्य पदार्थों का इस्तेमाल करते थे, तभी इन लोगों के मतलब इन लोगों के साक्ष्य हमें मिले हैं, इन चीज़ों के साक्ष्य हमें मिले हैं, ठीक है। इस प्रकार से इतिहासकार पता लगाते हैं इतिहास का। फिर देखिए दूसरा पॉइंट है कि इस सभ्यता में इस सभ्यता में मवेशियों के हड्डियों में, मवेशी यानी जिसका हम लोग पा, पालन करते हैं उसे मवेशी कहते हैं ना, भेड़, बकरी, सुअर, भैंस की हड्डियां भी मिली है, हड्डियां मिली है यानी अस्थियां। मैंने समझाया था हड्डियां मतलब अस्थियां। तो हड्डियों के साक्ष्य भी हमें मिले हैं हड़प्पा सभ्यता में। तो भेड़, बकरी, सुअर, भैंस यानी इन इन जानवरों को, इन मवेशियों को शायद वो लोग पालते होंगे, ठीक है, अपने घरों में अपने आसपास पालते होंगे। तो इनके साक्ष्य भी मिले हैं, इनके हड्डियों के साक्ष्य मिले हैं। और माना जाता है कि ये जानवर पालतू थे। आज भी हम लोग पालते हैं, भेड़ को पालते हैं, बकरी को, सुअर को, भैंस को पालते हैं कि नहीं पालते हैं, ठीक है। तो लास्ट पॉइंट है कि हिरन, हिरन, घड़ियाल, जंगली सुअर की हड्डियां भी मिली है। ये ऊपर वाले जो एनिमल्स हैं उन लोगों को पाला जाता था और साथ ही साथ हिरन, घड़ियाल, जंगली सुअर की भी हड्डियाँ मिली है, ठीक है। इतने में आप लोगों को चीज़ें समझ में आ जानी चाहिए, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रही है। कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैंने एक पृष्ठभूमि आप लोगों को बांध दी है अभी तक कि हड़प्पा सभ्यता कैसा था, नगरीय सभ्यता था, कौन सा समय रहा, कौन सा समय नहीं रहा। अब जो आगे के पॉइंट्स हैं हम लोग वो थोड़ा फास्ट फास्ट देखेंगे, ओके। अब चलिए बात करते हैं कृषि प्रौद्योगिकी, मतलब कृषि करने का तरीका क्या रहा उन लोगों का, ठीक है। उस दौरान लोग कृषि कैसे करते करते थे। तो वृषभ यानी बैल को कहा जाता है, ठीक है। वृषभ की मृणमूर्तियाँ मिली है। मृणमूर्तियाँ मतलब मूर्तियाँ जो होती है ना, बैल की मूर्तियाँ मिली है। हड़प्पा सभ्यता के दौरान बनाई हुई बैल की मूर्तियाँ मिली है। इस आधार पर पुरातत्वविद यह मानते हैं कि खेत जोतने के लिए बैलों का प्रयोग होता था। पुरातत्वविद ये शब्द आप लोगों के लिए नया होगा। मैंने जानबूझकर ऐसे शब्द लिए हैं बुक से ताकि आप लोगों को शब्द के भी अर्थ समझाते चलूँ, ठीक है। पुरातत्वविद यानी जो पुरानी चीज़ों के खोज करता है, यानी इतिहासकारी मान लीजिए। तो इतिहासकारों का मानना है कि खेत जोतने के लिए हड़प्पा सभ्यता में बैलों का प्रयोग होता था। क्यों ऐसा उन लोगों ने माना है? क्योंकि उस दौरान की कुछ मूर्तियां मिली हैं जो बैलों की हैं, ठीक है। तो हल के साक्ष्य एमसीक्यूज में बार बार पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता में हल के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? बनावली में मिले हैं। बनावली में हल के साक्ष्य मिले हैं और बनावली आज के दौरान हरियाणा में है, ठीक है। आज के दौरान वो कहाँ है? हरियाणा में है। ये चीज़ें भी नोट कर लो। मैं जितने भी पॉइंट्स आप लोगों को समझा रही हूँ एमसीक्यूज़ की तरह वो नोट करते चलो तो बहुत बेहतर है। किताब साथ में रखे हो तो भी बेहतर है, किताब में नोट कर लो, किताब में पॉइंट कर लो ये ये चीज़ें कहाँ कहाँ पे हैं, तो आप लोगों को पढ़ने में भी सुविधा होगी। जूते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ मिले हैं भाई? तो कालीबंगन में मिले हैं और कालीबंगन अब राजस्थान में है, कालीबंगन राजस्थान में है, ठीक है। अब देखो हल के साक्ष्य मिले हैं तो इससे हम लोग ये अर्थ निकाल सकते हैं कि जोतने के लिए, खेत जोतने के लिए बैलों के साथ साथ हल का भी प्रयोग होता था। जूते हुए खेत के भी साक्ष्य मिले हैं, जाहिर सी बात है जूते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं तो ज़रूर किसी चीज़ की उपयोग करते थे वो लोग, बैल का प्रयोग करते थे या हल का प्रयोग करते थे, ठीक है। अब आगे बात करते हैं दूसरे पॉइंट्स की। खेत में हल रेखाओं के दो समूह एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं। ये एक फसल बोने की टेक्निक होती है, ठीक है। मान लो कोई एक खेत है और उसमें ऐसे पट्टीदार खेती की गई है, पट्टीदार, तो इसमें एक अनाज लगाएंगे, दूसरे पट्टी में दूसरे अनाज लगाएंगे, तीसरे पट्टी में तीसरा अनाज लगाएंगे, तो इससे क्या होता है ना, कीड़े नहीं लगते हैं उस खेत में। तो ऐसे कुछ कुछ जगहों पे टेक्निक होती है, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों में लोग सीढ़ीनुमा खेती करते हैं, तो उन लोगों का ये टेक्निक था, खेत में हल रेखाओं के दो समूह एक दूसरे को समकोण पर काटते थे, ऐसा उन्हें इतिहासकारों को साक्ष्य मिला है, ठीक है।
इसलिए मानना है कि एक साथ दो फसलें उगाई जाती थी, जैसा कि मैंने कहा। ठीक है, सिंचाई की सुविधा, अब सिंचाई लोग किस प्रकार से करते हैं, तो नहरों के साक्ष्य भी मिले हैं। अब भाई नहरों के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? सोतुघई और हड़प्पा में नहरों के साक्ष्य मिले हैं। जलाशय के साक्ष्य कहाँ मिले हैं? धौलावीरा में मिले हैं। धौलावीरा जो था शायद आ, मुझे याद आ रहा है, आगे होगा आप लोगों का, लेकिन धौलावीरा शायद जल के मामले में ना बहुत आगे था। जल निकासी प्रणाली धौलावीरा में सबसे अच्छी रही, ऐसा मानना है। और फिर अतिरिक्त में कुआं के साक्ष्य भी मिले हैं कई कई जगह। तो ये सब नोट कर लो कि नहरों के साक्ष्य कहाँ मिले हैं, सोतुगई और हड़प्पा में। धौलावीरा के साक्ष्य, धौलावीरा में जलाशय के साक्ष्य मिले हैं और कुआं के साक्ष्य भी कई कई जगह मिले हैं। अब चलो बात करते हैं मोहनजोदड़ो की। मोहनजोदड़ो जो था वो हड़प्पा सभ्यता, ध्यान से सुनना, मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्रमुख शहर था। ठीक है, सबसे प्रमुख शहर मोहनजोदड़ो था। अब मोहनजोदड़ो जैसे ही हमारे दिमाग में आता है तो कुछ क्वेश्चंस एकदम से आ जाते हैं कि भाई मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, तो मोहनजोदड़ो की खोज राखालदास बनर्जी ने की 1922 में। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? 1921 में, और मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी 1922 में, याद रखना। और मोहनजोदड़ो की खोज राखालदास बनर्जी ने की और हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की। अभी के स्थान में वर्तमान समय में मोहनजोदड़ो कहाँ है? पाकिस्तान में और लरकना जिला में। ठीक है, पाकिस्तान में और लरकना जिला में अभी मोहनजोदड़ो का हिस्सा पड़ता है। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। और मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो सिंधु नदी के किनारे। तो सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत, पूरे हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत जो है वो स्नानागार है। स्नानागार में आप लोग किताब से पढ़ लेना थोड़ा डिटेल में, मैंने ज़्यादा डिटेलिंग नहीं बताई है, एक रिवीजन की तरह, एक कहानी की तरह मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने सोचा था कि मैं बस आप लोगों को एक बैकग्राउंड दे दूँ, एक पृष्ठभूमि दे दूँ, ताकि आप लोगों को समझने में, आप लोग जब किताब को पढ़ो तो समझने में आसानी हो। तो सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत जो रही वो स्नानागार रही, और स्नानागार जो थी वो मोहनजोदड़ो में थी। अब पशुपति की मूर्ति, स्वास्तिक चिन्ह और बालिका की मूर्ति के साक्ष्य भी हमें कहाँ से मिलते हैं? तो भाई मोहनजोदड़ो से ही मिलते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। अब चलो यहाँ पे लिखा है मैंने कि बस्ती दो भागों में विभाजित थी। अगर मोहनजोदड़ो को ध्यान से देखा जाए तो मोहनजोदड़ो का जो पूरा शहर था ना वो दो भागों में बटा हुआ था, दुर्ग और निचला शहर। आप लोग मैप में देखो, पृष्ठ संख्या मैं बता देती हूँ, किताब में पृष्ठ संख्या है फाइव। पृष्ठ संख्या फाइव में देखो मैप दिया गया है, मैं यहाँ पे मैप जोड़ नहीं सकी वीडियो में, माफ़ करना, नहीं तो आसानी से और भी समझ आ जाता आप लोगों को, लेकिन किताब में देख लो। तो बस्ती जो थी वो दो भागों में बटी हुई थी, दुर्ग, दुर्ग छोटा सा था और निचला शहर थोड़ा बड़ा था। लेकिन जो जो दुर्ग था ना, ये ऊंचाई पर बनाया गया था, थोड़ा ऊंचे स्तंभ के ऊपर इस दुर्ग शहर को बसाया गया था और पूरा किलेबंदी था, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है मैंने देख लो कि दुर्ग को चबूतरे पर बनाया गया था तथा दीवारों से घेरा गया था, अतः मानना है कि इसे निचले शहर से अलग किया गया था, निचले शहर से अलग किया गया था। दुर्ग यहाँ पे था, इसको थोड़ा ऊंचाई पे बनाया गया था, किलेबंदी कर दिया गया था, और निचला शहर जो था वो थोड़ा बड़ा था। तो ऐसा मान्यता है कि इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि इस जो निचला शहर से इसको थोड़ा दूरी पे, उसको थोड़ा अलग करके बनाया गया था, ठीक है। तो फिर कहते हैं कि निचला शहर के कुछ भवनों को भी चबूतरे पर बनाया गया था। ऐसा नहीं है कि सारे मकान निचले शहर में सारे मकान ऐसे जमीन पे बनाए गए हैं, कुछ मकान चबूतरे के ऊपर बनाया गया था। तीसरा पॉइंट देख लो, पूरे शहर को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि बस्ती का नियोजन किया गया था, उसके अनुसार कार्यान्वयन हुआ। देखो जो पुराने शहर होते हैं ना, पुराने शहरों में चले जाओ तो ऐसे लगेगा कि कहीं से भी गली निकल रही है, यहाँ से गली निकल रही है, यहाँ से गली निकल रही है, तो ऐसा लग रहा है कि नियोजन नहीं है। जिसने जहाँ पे थोड़ी ज़मीन पाई उसने अपना घर बसा लिया, यहाँ पे किसी ने ज़मीन पाई घर बसा लिया, यहाँ पे किसी ने बसा लिया। अब जो गली है वो कहीं से भी आती जाती है, आ रही है टेढ़ी मेढ़ी। लेकिन अगर नए शहरों में जाओ, नए जहाँ पे चीज़ें अभी अभी विकसित हुई है, तो आप लोगों को पूरा एकदम लगेगा कि ये शहर बनाया गया है, यहाँ पे घर है, यहाँ पे घर है, यहाँ पे घर है, फिर एकदम रास्ता है, फिर घर है, फिर घर है, फिर घर है। तो नियोजन तरीके से बनाया गया था उस पूरे शहर को, इसका ही मतलब है, ठीक है। मोहनजोदड़ो के बारे में समझ में आ गया कि मोहनजोदड़ो में कैसा क्या था, ठीक है। अब चलो अब बात करते हैं नालों का निर्माण। मोहनजोदड़ो में नालों का निर्माण कैसे किया गया था, <clears throat> बहुत ज़रूरी बात। अभी पृष्ठभूमि हम लोगों ने समझ लिया, नालों का निर्माण देखेंगे। गृह स्थापत्य, गृह मतलब आवास का नियोजन किस प्रकार से किया गया था ये देखेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मोहनजोदड़ो का क्वेश्चन, मोहनजोदड़ो के ऊपर क्वेश्चंस बहुत बार पूछा जाता है। घर मतलब उसके शहर का नियोजन किस प्रकार से किया गया था, तो आप लोग इस पॉइंट्स को लिख सकते हैं। नालों का निर्माण इस प्रकार से हुआ था, गृह स्थापना, आवास का स्थाप, आवास का जो नियोजन हुआ था इस प्रकार से हुआ था। तो इन पॉइंट्स को लिखने में सुविधा होगी। अब देखो नालों का निर्माण किस प्रकार से किया गया था, तो हड़प्पा शहरों की विशेषता जल निकासी प्रणाली रही। तो अगर आज हम लोग इंडिया में घूम ले तो कितने ही शहर होंगे जो जिसमें नल पानी निकासी प्रणाली अच्छी होगी, है ना। मतलब कहीं से भी नाले ढह रहे हैं, बह रहे हैं, कहीं भी पानी निकल रहा है, कहीं भी पानी जमा हुआ है। खास तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में तो ये ज़्यादा देखने को मिलती है, बस्तियों में ये ज़्यादा देखने को मिलती है, है ना, ठीक है। लेकिन उस दौरान, मतलब कितना पुराना, हम छब्बीस सौ ईस्वी पूर्व की बात कर रहे हैं, लेकिन तभी भी लोग कितने अच्छे रहे हैं, कितने सभ्य रहे हैं कि उन्होंने जल निकासी प्रणाली को सुदूर बनाया कि नहीं, घर से जो पानी निकलेगा, गंदा पानी निकलेगा, उसका निकासी अच्छी तरीके से होना चाहिए ताकि बीमारी ना उत्पन्न हो। तो ये चीज़ हमारे आज इस वर्तमान युग में भी होनी चाहिए कि हमारे देश में जल निकासी प्रणाली बेहतर बनाई जानी चाहिए सरकार के द्वारा। तो अगर पूछ लिया जाए किसी MCQs के दौरान कि हड़प्पा शहर की विशेषता क्या रही, तो आप लोग लिख सकते हैं जल निकासी प्रणाली। इतिहासकारों को ये बहुत चौंकाने वाली बात लगी कि हमारा इंडिया इस प्रकार से है जहाँ पे लोगों के पास आवास नहीं है सही ढंग से, लोगों को सभ्यता नाम की सभ्य लोग नहीं है हमारे इंडिया में। वहाँ पे एक ऐसी सभ्यता रही, वो भी इतनी पुरानी, जहाँ पे लोग इतने सभ्य रहे, आवासों को सही से उन लोगों ने बसाया है, जल निकास प्रणाली इतनी सुदूर की है उन लोगों ने। तो ये विशेषता रही है हड़प्पा की। फिर लिखा है पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया और उनके अगल-बगल आवासों का निर्माण किया गया। ये पॉइंट तो दिमाग में बैठा लो भाई साहब, बहुत ज़रूरी वाला पॉइंट है, इसको अपने आंसर में यूज़ करना, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया और उनके अगल-बगल आवासों का निर्माण हुआ, जिसको ग्रिड पद्धति कहा जाता है। ठीक है, ये समझ आ गया, नालों का निर्माण समझ आ गया। गृह स्थापत्य देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता का गृह स्थापत्य, आवास कैसे बन, आवास कैसे बनाए जाते थे, क्या ढांचा होता था आवास बनाने का, घर बनाने का, वो देखते हैं। यहाँ के भवन एक आंगन पर केंद्रित होते थे। अगर आप लोग साउथ चले जाओ, दक्षिण भारत चले जाओ ना, तो ऐसे घर आप लोगों को अभी भी देखने को मिलेंगे, जो पुराने घर है, अच्छे घर हैं। तो क्या करते हैं वो लोग, एक आंगन बनाते हैं और आंगन के चारों आसपास रूम्स बनाते हैं। रूम्स बना लिए, किचन बना लिए, और ये जो आंगन है ना, ये बाहरी दरवाजे से नहीं दिखता, बाहरी दरवाज़ा साइड तरफ होता है और इस आंगन के चारों ओर रूम्स बने होते हैं। ये मैंने साउथ में देखा है, दक्षिण भारत के इलाके में ऐसे घर आज भी देखने को मिल जाते हैं। तो क्या होता है, चलिए पढ़ते हैं। यहाँ के भवन एक आंगन पर केंद्रित थे, चारों ओर कमरे बने होते थे और मुख्य द्वार से आंगन नहीं दिखता था। मान लो अब हमारा घर, घर का मुख्य, हम लोग यहाँ आंगन है, आंगन में सब लोग बैठे हुए हैं और बाहरी दरवाजे से जो भी लोग आर पा, पास हो रहे हैं वो अगर हमारे आंगन में बैठे लोगों को देखते हैं तो ये हमारी प्राइवेसी छिन जाती है कि भाई हम अपने आंगन में ही नहीं बैठ सकते क्योंकि बाहरी लोगों का आना जाना है तो वो लोग हमें बाहर से भी देख सकते हैं। तो देखो कितना अच्छा उन लोगों ने टेक्निक बनाया था कि मुख्य द्वार से आंगन नहीं दिखता था। ठीक है, कितनी अच्छी बात, कितनी अच्छी चीज लोगों ने सोचा था, अपने आवासों का स्थापत्य इस तरीके से किया था, बहुत सोचने वाली बात है। फिर आगे के पॉइंट्स देखते हैं। हर घर में अपना स्नानागार होता था, हर घर में अपना स्नानागार होता था। ठीक है, जैसे कि हम लोग देखते हैं ना पुरानी फिल्मों में देखते हैं कि सब औरतें मिल के जा रही हैं तालाब में नहाने, तो वहाँ हाइजीन का कितना प्रॉब्लम हो जाता है। ज-, जंगली पशु वहीं नहाते हैं और लोग वहीं पे कपड़े धोते हैं, बर्तन धोते हैं, महिलाएं वहीं पे नहा रही है, पा, पानी पीने, जो पीने का पानी होता है वहीं से ला रही है। तो कितना एकदम साफ सुथरा कुछ भी नहीं है वहाँ पे। लेकिन हड़प्पा सभ्यता में देखो कि घर में अपना स्नानागार होता था। ठीक है, जो लास्ट पॉइंट है, कुल 700 कुएं थे जिनका प्रयोग राहगीर भी करते थे। राहगीर यानी जो यात्री होते थे वो लोग भी कर सकते थे। इस तरीके से पूरे आवास का निर्माण किया गया था। ठीक है, अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे हम लोग दुर्ग की। थोड़ा मैं फास्ट फास्ट अब कहती हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा तो बोरिंग लगने लगेगा आप लोगों को। ऐसे ही स्टूडेंट्स के मन में बैठा रहता है कि हिस्ट्री बहुत बोरिंग विषय होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। हिस्ट्री को सही ढंग से अगर पढ़ा जाए ना तो बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। तो ये तो भाई दिमाग से निकाल दो तुम लोग, ठीक है। अब बात करते हैं दुर्ग की। जैसा कि मैंने बताया आप लोगों को, हड़प्पा सभ्यता जो था, मतलब सॉरी मोहनजोदड़ो जो था, वो शहर जो था दो भागों में बटा हुआ था, दुर्ग और निचला शहर। दुर्ग के बारे में मैंने बताया आप लोगों को, जो दुर्ग था वो पूरा किलेबंद था और एक ऊपरी सतह या फिर कह सकते हैं एक चबूतरे के ऊपर पूरा का पूरा शहर बसाया गया था। तो दुर्ग में जो विशाल संरचना थी वो मालगोदाम की थी। मालगोदाम के बारे में थोड़ा पढ़ लेना। स्नानागार के मैं के बारे में तभी मैंने नहीं बताया, अभी बता देती हूँ। आंगन में आयतकार जलाशय, आंगन में आयतकार जलाशय है, तल तक जाने के लिए सीढ़ियाँ थी। एक कक्ष में बड़ा कुआं था, जलाशय से पानी नाले में बह जाता था। कितनी सही बात है, जलाशय से पानी नाले में बह जाता था। तो ये पॉइंट्स नोट करके रख लो। आई होप आप लोगों को ये पॉइंट समझाने की ज़रूरत नहीं है। आंगन में आयतकार जलाशय था, एक आंगन होता था बहुत बड़ा, उसमें जलाशय में पानी जमा किया जाता था। तल तक जाने के लिए सीढ़ियाँ थी। अब जाहिर सी बात है कि उसके नीचे, उसके जलाशय तक जाने के लिए सीढ़ियाँ तो बनाना चाहिए ही। और एक कक्ष में बड़ा कुआं होता था और जलाशय से पानी नाले में बह जाता था। ठीक है, अब बात करेंगे दूसरे पॉइंट्स की। मोहनजोदड़ो की बात हो गई, कैसे कला सॉरी स्थापना कैसे हुई मोहनजोदड़ो की, क्या संरचना रही, लोग कैसे रहते थे मोहनजोदड़ो में, वो हमने देख लिया। अब बात करते हैं समाधान। समाधान, एक मिनट, मुझे ये स्पेलिंग थोड़ी गलत लग रही है, समाधान, ठीक है, चलो समाधान। सामाजिक भिन्नताओं का अवलोकन करेंगे, समाज में क्या-क्या भिन्नताएं हैं, लोग एक दूसरे को कैसे भेद की दृष्टि से देखते हैं, वो हम लोग देखेंगे, समाधान, ठीक है। तो सबसे पहले ये समझ लीजिए समाधान होता क्या है। मतलब समाधान जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो जहाँ पे दफनाया जाता है ना, जैसे कि कब्र में बहुत लोग दफनाते हैं, किसी किसी धर्म में दफनाया जाता है, किसी धर्म में जला दिया जाता है, तो जहाँ पे दफनाया जाता है उसे समाधान कहते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि समाधान के जरिए हम लोग सामाजिक भिन्नताओं का अवलोकन कैसे करेंगे, समाज में किस तरीके से भिन्नताएं व्याप्त थी उस दौरान, हम उसको कैसे पता लगाएंगे, ठीक है, समाधान के जरिए। देखिए पता लगा सकते हैं। इतिहास को समझने का एक ट्रिक मैं बताती हूँ। अगर उस इतिहास को आप अपने वर्तमान समय से जोड़ के देखेंगे तो इतिहास आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाएगा, और इतिहास आप लोग अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो वर्तमान समझ को अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। देखिए अभी अभी मैंने बताया कि कुछ धर्म में जब इंसान की मृत्यु हो जाती है तो कुछ धर्म में उन्हें दफनाया जाता है, तो हमें धर्म विशेष का पता चलता है कि नहीं ये इस धर्म का होगा तो इसने दफनाया। कुछ धर्म में मृत्यु के उपरांत क्या किया जाता है, उसके लाश को जला दिया जाता है, तो हम लोग समझते हैं भाई साहब ये इस धर्म का है, ठीक है। तो इसी तरीके से सामाजिक भिन्नताएं उस दौरान भी रही हैं। समझ आ गया? आई थिंक आप लोगों को समझ आ रहे हैं। मैं बहुत एकदम नॉर्मल भाषा में समझाने की कोशिश कर रही हूँ। मैं चाहती तो किताबी भाषा में समझा सकती थी, लेकिन ऐसा करने से कोई लाभ नहीं है, ना ही आप लोगों को ना ही ना मुझे, ठीक है। पहला पॉइंट समझाती हूँ कि सामान्यतः परो सामान्यतः मृतकों को समाधानों में दफनाया जाता था। सामान्यतः तो इससे क्या समझ आता है कि कहीं कहीं पे जला भी दिया जाता होगा, कई लोग जला भी देते थे, लेकिन अधिकतर सामान्यतः बेसिकली उस सभ्यता में मृतकों को, मरे हुए लोगों को दफना देते थे। क्या करते थे? दफना देते थे। दूसरा पॉइंट, कभी-कभी समाधान में भिन्नता मिलती थी। भिन्नता से ही हम लोग सामाजिक भिन्नता को समझेंगे, ठीक है। कुछ कब्रों में मृत भांड, आभूषण, तांबे के दर्पण भी मिले हैं, ठीक है। मतलब जैसे कि उस मरे हुए इंसान के साथ उसका यूज़ किया हुआ मृत भांड, जो मृत भांड यूज़ करता था, मान लो आभूषण यूज़ करता था, तांबे के दर्पण उसने मान लो यूज़ किए हैं, ठीक है। अपने समय में वो तांबे का दर्पण यूज़ करता था, जिस बर्तन में उसने खाना खाया, जिस आ, आ, क्या कहते हैं आभूषण को उसने पहना, उसके साथ साथ उसके मृत शरीर के साथ साथ उसे भी कब्र में दफना दिया जाता था। समझ में आ गया होगा आई होप।
चौथा पॉइंट है, पुरुष और महिलाओं दोनों के समाधान से आभूषण मिले हैं। अब जैसा कि हमारा समाज है, हम आज के दौरान समझते हैं कि भाई आभूषण से प्रेम तो सिर्फ औरतों को ही है, तो अगर आज ऐसी सभ्यता कोई हो तो औरत के मृतक के साथ साथ ही ज्वेलरी दफनाया जाएगा, आभूषण दफनाया जाएगा, लेकिन उस समय ऐसा नहीं था। पुरुष और महिलाएं दोनों एक समान आभूषणों का प्रयोग करती थी, तो दोनों के समाधान में ही आभूषण प्राप्त हुए हैं। इस सभ्यता से हमें सीखने की ज़रूरत है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं बिना किसी बहस किए हुए। ऐसे बहस अगर करने लगे हम लोग तो बहुत कुछ वाद विवाद हो सकता है। तो विलासिता, विलासिता की वस्तुएं की खोज, उस दौरान विलासिता की वस्तुएं क्या क्या रही। आज ऐसे विलासिता के दौर पर हम लोग क्या देखते हैं कि जिसके पास बहुत पैसे हैं वो अच्छे से अच्छे कार्स खरीदते हैं, अच्छे से अच्छे बंगले खरीदते हैं, मॉल्स में जाते हैं, पैसे लुटाते हैं। तो आज विलासिता की चीज़ें क्या हो गई, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़ी बड़ी एकदम महल की तरह आवास। तो तभी विलासिता की वस्तुएं क्या रही हैं ये हम देखेंगे। दो वर्ग हैं। पहला वर्ग, इसमें रोजमर्रा की वस्तुएं शामिल है, जैसे मृदभांड, चक्कियाँ, सुइयाँ, झावा। झावा किसको कहते हैं फिलहाल तो मुझे याद नहीं आ रहा है, अगर मुझे याद होता है तो कमेंट बॉक्स में मैं कमेंट करके बता दूंगी, क्योंकि पढ़े हुए मुझे बहुत टाइम हो गया है एक्चुअली। तो मृदभांड मैंने समझा दिया था, मिट्टी के भांड जो होते थे वो एक अच्छे कुछ कुछ भांड तो होते थे, वो कुछ पत्थरों के बनाते थे वो लोग, जो कि बहुत वेश मतलब कीमती होते थे, ठीक है। चक्कियाँ, सुइयाँ और झावा, इस वस्तुएं जिसके पास होती थी मतलब विलासिता के तौर पर वो वस्तुएं देखी जाती थी। और दूसरा वर्ग जो था इसमें महंगी वस्तुएं शामिल थी, जैसे फॉइंस, स्वर्ण आभूषण शामिल थे, ठीक है। दूसरे वर्ग इस चीज, इन चीज़ों को क्या मानते थे, विलासिता की चीज़ें मानते थे, ठीक है। अब देखो पांचवा पॉइंट, शिल्प उत्पादन के विषय में जानकारी। शिल्प उत्पादन कला कैसा था उस दौरान, ये हम लोग समझेंगे। शिल्प उत्पादन में अग्रणी जो था वो चुनहुद्रो था। चुनहुद्रो जो था वो हड़प्पा सभ्यता का और एक प्रमुख शहरों में से एक था। मोहनजोदड़ो की बात हो गई, कालीबंगन की भी कहीं कहीं पे जिक्र कर लिया है हमने जल निकासी प्रणाली में, चुनहुद्रो ध्यान में रखना, ठीक है। तो चुनहुद्रो जो था वो मनके बनाने में आगे था, संघ की कटाई के लिए आगे था, धातुक्रम में आगे था और मोहरे निर्माण में आगे था, ठीक है। तो इन इन आ, मतलब इन चीज़ों का अधिक से अधिक विकास चुनहुद्रो में देखा गया है। शिल्प उत्पादन में अग्रणी कौन रहा, चुनहुद्रो रहा। अब आगे बढ़ते हैं। देखो दूसरा पॉइंट है कि मनके बनाने में प्रयुक्त पदार्थ। मनके बनाने में, मनके आप लोग अपने बुक में देख सकते हैं, फोटोज कहीं पे दी हुई थी, ठीक है, देख लेना मनके किस तरीके से थे। तो मनके बनाने में प्रयुक्त पदार्थ कॉर्नेलिया, जैस्पर, स्फटिक, सेलखड़ी, तांबा, कांसा, सोने, इन सब चीज़ों का प्रयोग मनके बनाने में किया जाता था। और सेलखड़ी का भी प्रयोग होता था। यहाँ पे जैसे कि मैंने लिखा है कि मनके बनाने में सेलखरी का भी प्रयोग होता था। ठीक है, मनके बनाने के औजार चन्हुदड़ो, धोलावीरा, लोथल से मिला। साक्ष्य मिले हैं कि मनके बनाने में जो जो औजारों का प्रयोग होता था वो चन्हुदड़ो में भी मिला, धोलावीरा में भी मिला, लोथल में भी मिला। यानी चन्हुदड़ो तो अग्रणी रहा ही है शिल्पकला में, और साथ ही साथ मनके बनाना, मनके धोलावीरा में भी बनाए गए, लोथल में भी बनाए गए, जिनके कारण वहाँ भी उनके औजारों के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नागेश्वर और बालकोट से चूड़ियाँ और करछियाँ प्राप्त हुई है। इनके साक्ष्य हमें कहाँ मिले हैं? चूड़ियाँ और करछियाँ के साक्ष्य हमें नागेश्वर में मिले हैं, बालकोट में मिले हैं। नागेश्वर जो है अभी गुजरात में है, बालकोट जो है अभी पाकिस्तान में है। ये समझ लो। इन चीज़ों को भाई पॉइंट कर लो, एक दो बार पढ़ना, दो तीन चार बार, जितनी बार याद ना हो तब तक पढ़ना। अब हिस्ट्री में सब चीज़ें समझने लायक तो होंगी नहीं, इसको आप लोग कैसे समझोगे कि नागेश्वर जो है गुजरात में, नागेश्वर गुजरात में। तो कुछ चीज़ें आप लोगों को पढ़नी पड़ेंगी बार बार, थोड़ा रट्टा मारना पड़ेगा पहले पहले। फिर अगर आप लोगों के मन में कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो फिर कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। इन शहरों में शिल्प उत्पादन होता था, फिर बड़े शहरों हड़प्पा मोहनजोदड़ो में लाया जाता था। पहले छोटे छोटे शहरों में शिल्प उत्पादन होता था, फिर उन्हें बड़े शहरों में ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, फिर वहाँ से व्यवसाय शुरू होता था। ठीक है, जैसे बड़े बड़े शहर कौन थे? हड़प्पा थे, मोहनजोदड़ो थे भाई, जैसे कि मैंने बताया, महत्व बता दिया है मैंने, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो इतने महत्वपूर्ण क्यों रहे उस दौरान, वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। चलो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। पुरातत्वविद उत्पादन केंद्रों की पहचान त्याग दिया गया माल तथा कूड़ा करकट से करते थे। अब पुरातत्वविद जो थे उत्पादन केंद्रों की पहचान कैसे करते थे कि यहाँ पे सेलखड़ी का निर्माण होता था, यहाँ कला विकसित हुई है, ये शहर अग्रणी रहा है। जैसे चन्हुदड़ो में मैंने बताया कि यहाँ पे मन के बहुत बनाई गई है। कैसे इतिहासकारों ने ये समझा, पुरातत्वविदों ने ये कैसे समझा, साक्ष्य मिले होंगे उन जिस, जैसे कि मैंने बताया, एक मिनट रुक जाओ, जैसे कि मैंने बताया मन के बनाने के लिए कॉर्नेलिया, जैस्पर, स्फटिक, सिलखरी, तांबा, कांसा का प्रयोग होता था, तो इनके साक्ष्य मिले होंगे किसी किसी शहर में, इसलिए उनको पता है कि इससे सेलखरी का निर्माण होता था, तो ये ये शहर अग्रणी रहे, इस तरीके से इतिहास का लॉजिक्स लगाते हैं। ठीक है, अब चलो अब आगे बढ़ते हैं छठे पॉइंट के ऊपर। छठा जो पॉइंट है, माल प्राप्त करने संबंधी नीतियाँ। माल कैसे प्राप्त की जाती थी उस समय, नीतियाँ क्या थी। अब देखो इतना बड़ा सभ्यता है, इतना विकसित सभ्यता है, नगरीय सभ्यता है, तो नीतियाँ तो जरूर रही होगी, भले ही राजा ना है यहाँ पे, ठीक है, जैसा देखा जा रहा है लोकतंत्र शासन है भाई, लेकिन क्या है, नीतियाँ तो जरूर रही होगी। अच्छी चीज़ों को काम करने के लिए, मतलब अच्छी चीज़ों का निर्वाह करने के लिए हमें नीतियों की बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो अब आगे देखेंगे, नदी मार्गों का प्रयोग होता था।
ठीक है, चीज़ों को माल ढोने के लिए किसका प्रयोग होता था? नदियों का प्रयोग होता था। स्थल मार्गों में बैलगाड़ी का प्रयोग होता था। तो ये समझ लिया आप लोगों ने। फिर दूसरा पॉइंट समझ लो, जहाँ माल उपस्थित होते थे वहाँ बस्तियाँ बना ली जाती थी। मतलब कच्चे माल को कितना इधर से उधर, इधर से उधर एक्सपोर्ट इंपोर्ट किया जाए, तो इससे अच्छा यहाँ पे माल प्राप्त है तो यहीं पे बस्ती बना लो, यहीं पे काम शुरू करते हैं भाई साहब। ले आने जाने की जो दुविधा है उसको ही निकालते हैं, वहीं पे हम लोग बैठेंगे, वहीं पे काम करेंगे। ऐसी उन लोगों की नीतियाँ रही हैं। ठीक है, तो नागेश्वर में शंख के साक्ष्य मिले हैं, नागेश्वर और बालकोट में शंख के साक्ष्य मिले हैं, सोतुघई में लाजवंत मणि के साक्ष्य मिले हैं और लोथल में कॉर्नेलिया के साक्ष्य मिले हैं। तो ये जो साक्ष्य वाले जितने भी प्रश्न मैंने अभी तक बताए नोट कर लो, तो MCQ तरीके से बहुत बार पूछे जाते हैं। ओके, अब बढ़ते हैं भाई साहब आगे। तो दूसरा जो पॉइंट है, स्थानीय समुदाय के साथ संपर्क करने के लिए अभियान भेजे जाते थे। कि अब ऐसा तो नहीं था कि उस दौरान फ़ोन था कि भाई हमारे पास इतना माल है या फिर हमारे पास कच्चा माल नहीं है, आप लोग भेज दीजिए, प्लेन से भेज दीजिए, हमने फ़ोन कर दिया है, आपको हम पेटीएम कर देंगे, आप भेज दीजिए पैसा, ऐसा तो नहीं होता था। तो वो लोग क्या करते थे, अभियान भेजते थे, कुछ लोगों का समूह भेजते थे, संपर्क करते थे कि ऐसा ऐसा हमारे पास माल है या फिर इस माल की कमी है, हमें चाहिए, या फिर ये माल हमारे पास बहुत ज़्यादा है, आपको चाहिए तो आप ले सकते हैं। इस तरीके से व्यापार किया जाता था और इसी तरीके से संपर्क किया जाता था अभियान द्वारा। ठीक है, ठीक है, अभियान भेजे जाते थे। दूसरे पॉइंट्स की बात करते हैं कि गणेश्वर में तांबा प्राप्त हुआ तथा यह आभास होता है कि यह क्षेत्र हड़प्पा में तांबा भेजते थे। और एक बार पॉइंट को पढ़ लो कि गणेश्वर में तांबा प्राप्त हुआ, गणेश्वर में तांबा के साक्ष्य प्राप्त हुए और ये आभास होता है, इतिहासकार को ये लगता है कि ये गणेश्वर जो है ये हड़प्पा को तांबा भेजता था। ठीक है, अब आगे बात करेंगे, फटाफट देखेंगे। सुदूर क्षेत्रों से संपर्क, सुदूर क्षेत्रों से संपर्क, ओमान से तांबा लिया जाता था, तांबा के सिलसिले में उनसे व्यापार किया जाता था। अफगानिस्तान के लिए व्यापार होता था चांदी का, अफगानिस्तान और कर्नाटक में सोने का, मेसोपोटामिया में लाजवर्त का। इसमें समझने लायक कोई बात नहीं है, सब इम्पोर्टेंट शीर्षक से सुदूर क्षेत्रों से संपर्क क्या क्या MCQs बन सकते हैं, क्या आप लोगों को याद रखने की ज़रूरत है, मैंने बस आप लोगों के सामने यहाँ पे लिख दिया। आप लोगों का काम है इसको नोट करना और याद करना। मैंने अपना काम कर दिया है, आप लोगों को अपना काम करना है। ठीक है, नोट बना सकते हो, वीडियो से नोट बना लो भाई। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप लोगों को, मैंने बहुत मेहनत की है नोट बनाने में, आप लोग थोड़ा मेहनत कर लो नोट बनाने में। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। पॉइंट है एक विशिष्ट प्रकार का पात्र अर्थात एक बड़ा हड़प्पाई मर्तबान जिसके ऊपर काली मिट्टी की एक मोटी परत चढ़ाई गई थी, ऐसा एक पात्र का साक्ष्य मिला है जिसमें काली मिट्टी की एक मोटी परत चढ़ाई गई थी। ओके, अब चलो 7.1 मोहरे और मुद्रांकन। मोहरे और मुद्रांकन में मैंने कुछ नहीं लिखा है, तो ये मैं आप लोगों को बुक से समझाऊंगी क्योंकि मुझे लगा ये आप लोगों को बुक से समझना चाहिए। कुछ है भी नहीं खास समझाने को, लेकिन यहाँ पे समझाती हूँ। जैसे आप लोगों का शीर्षक है मोहरे लिपि तथा बाट। बाट आप लोगों को बुक में एक चित्र में दिया हुआ होगा, आप लोग देख लेना। मोहरे तो सिक्के, लिपि मैंने बता दिया है लिपि क्या होती है, जिसमें हम भाषा को लिखते हैं उसको लिपि कहते हैं। और हड़प्पा सभ्यता में जिस लिपि का प्रयोग होता था वो कोई अभी तक नहीं पढ़ पाया है। और बाट एक प्रकार का, कैसे समझाऊँ अब, अब किताब में ही देख लेना बाट कैसा होता था, ठीक है। अब 7.1 में क्या आप लोगों के बुक में है, मैं एकदम शब्द टू शब्द आप लोगों को पढ़ के सुनाती हूँ, फिर समझाऊंगी। लिखा गया है बुक में, मोहरों और मुद्रांकनों का प्रयोग लंबी दूरी के संपर्क को सुविधाजनक बनाने के लिए होता था। अब लंबी दूरी तय करना है, ठीक है, जैसा कि मैंने बताया कि भाई पेटीएम है नहीं, गूगल पे था नहीं तभी, ऐसा तो कुछ था नहीं, बैंक वैंक था नहीं, तो मोहरों का प्रयोग होता था, मुद्रांकनों का प्रयोग होता था दूर संपर्क के लिए। कल्पना कीजिए कि सामान से भरा एक थैला एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा गया, उसका मुख रस्सी से बांध बांधा गया और गांठ पर थोड़ी गीली मिट्टी जमाकर एक या अधिक मोहरों से दबाया गया, जिससे मिट्टी और मोहरों की छाप पड़ गई। ठीक है, यदि इस थैले के अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचने तक मुद्रांकन अक्षुण्ण रहा तो इसका अर्थ था कि थैले के साथ किसी प्रकार की छेड़छाड़ नहीं की गई है। मुद्रांकन से प्रेषक की पहचान का भी पता चलता था। क्या होता था कि जैसे कि पार्सल में आप लोग देखते हैं, पार्सल में क्या होता है कि एक मतलब मोम की तरह होता है और उस पर स्टैम्प लगा दिया जाता है। तो पहले क्या होता था कि मिट्टी लगा दिया जाता था और उसमें स्टैम्प की तरह बना दिया जाता था। अगर जाते आते तक जाते आते तक ये सही सलामत रहता था तो मतलब कि उस पैकेट के साथ, उस पार्सल के साथ कोई छेड़खानी नहीं की गई। इसका यहीं पे मतलब होता है और कुछ ज़्यादा मतलब है नहीं, तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे नोट नहीं की है, बस आप लोगों को समझाने का उद्देश्य था मेरा, वो मैंने समझा दिया। अब चलो दूसरा पॉइंट को देखते हैं, एक रहस्यमय लिपि। जैसे कि मैंने बताया हड़प्पाई लिपि को अभी तक पढ़ा नहीं जा चुका है, मतलब पढ़ा नहीं गया है, तो फिर से यही पॉइंट है, ये लिपि अभी तक नहीं पढ़ी गई है। चिन्हों की संख्या 375 से 400 के बीच रही, ठीक है, चिन्हों के माध्यम से वो लोग समझाते थे। आ, यहाँ पे आप लोगों को दिया भी गया है एक चिन्ह, पृष्ठ संख्या 15 में देखिए कुछ कुछ चिन्ह दिए गए हैं, है ना। सूचना पट है, सूचना पट के अक्षर हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं। लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। दाईं दाईं से बाईं ओर। जैसे कि हम लोग हिंदी लिखते हैं, हम लोग इधर से इधर लिखते हैं ना, मतलब बाईं से दाईं ओर लिखते हैं, लेकिन वहाँ पे दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। जैसे उर्दू को हम लोग दाईं से बाईं लिखते हैं, उसी तरह से हड़प्पा सभ्यता को दाईं से बाईं लिखी जाती है, ऐसा इतिहासकारों का मानना है। आ, दूसरा पॉइंट, मोहरे तांबे के औजार आभूषण से लिखावट मिली है। मतलब मोहरे में और तांबे के औजार में और आभूषण में भी लिखावट मिली है। मतलब जैसे कि आज भी हमारे सिक्के में लिखावट तो होती है, भारत सरकार लिखा हुआ होता है, एक रुपये दो रुपये लिखे होते हैं, तो उस दौरान भी सिक्कों में ऐसा कुछ लिखा हुआ जाता था, औजार में लिखा हुआ जाता था, आभूषण में भी लिखा हुआ जाता था, ठीक है। अब चलो प्राचीन सत्ता की बात करते हैं, किस प्रकार सत्ता वहाँ पे रहती थी। तो मोहनजोदड़ो में मिले एक विशाल भवन को एक प्रसाद की संज्ञा दी गई। संज्ञा दी गई मतलब उसे कहा गया, ठीक है, संज्ञा दी गई मतलब मोहनजोदड़ो में एक विशाल भवन मिला, उस विशाल भवन को प्रसाद कहा गया। प्रसाद मतलब राज दरबारी टाइप, राज दरबारी कहा गया, ऐसा कहा गया मोहनजोदड़ो के एक विशाल भवन को। एक मूर्ति को पुरोहित राजा की संज्ञा दी गई। अब एक मूर्ति मिली होगी उस तरीके से, ठीक है, उस लगा होगा इतिहासकारों को कि भाई ये पुरोहित राजा हो सकता है, तो इतिहासकारों का मानना है, वैसे इतिहासकारों का मानना है, पता तो अभी किसको ही है, तो पुरोहित राजा की संज्ञा दी गई, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत बड़े बड़े चैप्टर्स हैं आप लोगों के बुक में। चलो अब बात करते हैं सत्ता की अवधारणा। ये पॉइंट था ना आई थिंक, प्राचीन सत्ता, सत्ता की अवधारणा, ऐसा ही था कुछ पॉइंट। आगे बढ़ते हैं तो समझ में आ जाएगा आप लोगों को। पॉइंट है कि कुछ पुरातत्वविद मानते थे कि हड़प्पा समाज में शासक नहीं थे। इतिहासकारों का मानना है कि भाई इस सभ्यता में शासक नहीं था, राजा ही नहीं था, लोग खुलेआम अपना जीवन यापन करते थे, नीतियाँ थी, ऐसी नीतियाँ ऐसी थी, उसके समक्ष रह के लोग अपना काम करते थे, राजा नहीं था, ऐसा इतिहासकारों का मानना है, ठीक है। पॉइंट नंबर दो, तथा कुछ लोगों का मानना है कि कई शासक थे और हर क्षेत्र में अलग-अलग शासक थे। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि शासक नहीं थे, कुछ इतिहासकारों का मानना है कि शासक थे। अब तो उन लोगों को ही पता कि शासक थे कि नहीं थे, वाद विवाद नहीं करेंगे इन पॉइंट्स पे, पहले समझना हमारा उद्देश्य है। सभ्यता का अंत, अगर मान लो, मान लिया जाए कि हम लोग इतने देर से इतनी चीज़ें हम लोगों ने देखी कि मोहनजोदड़ो में, मोहनजोदड़ो में ये ये टेक्निक्स रहे हैं, ग्रिड पद्धति रही है, नालों का निर्माण इस तरीके से किया जाता था, नगर सभ्यता थी, तो अचानक से सभ्यता का अंत क्यों हुआ, क्या कारण था? अगर कोई अच्छी चीज़ है हमारे पास तो हम उस चीज़ को छोड़ थोड़ी देंगे, वो तो हम अपने पास सहेज के रखेंगे, बहुत सुरक्षा से अपने पास रखेंगे ना। कोई अच्छी चीज़ है तो वो जल्दी ख़त्म थोड़ी होगी। तो सभ्यता का अंत क्यों होता है ये हम लोग समझते हैं। चलिए, पहला पॉइंट है कि ऐसा माना गया कि इसका अंत स्थलों को त्याग देने से हुआ, लोगों ने छोड़ दिया कि इस शहर में नहीं रहना है, कहीं और जगह जाके बसते हैं। एक लोग गए, पहला परिवार गया, कुछ दिन बाद दो तीन परिवार चले गए, तीसरे दिन पाँच छः परिवार चले गए, तो लोगों ने त्यागना शुरू किया। अब वो किस रीज़न से उन लोगों ने त्यागना शुरू किया, अब सच में त्यागने से हुआ है कि कुछ अलग रीज़न है, ये नहीं पता, लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि लोगों ने इस स्थल को धीरे धीरे त्यागना शुरू किया तो फिर इस सभ्यता का ही अंत हो गया। ठीक है, कुछ इतिहासकार मानते हैं, कुछ पुरातत्व ऐसा मानते हैं कि हाँ, जलवायु परिवर्तन, वनों की कटाई, अत्यधिक बाढ़, नदियों का सूख जाना भी कारण हो सकता है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि जलवायु में परिवर्तन आ गया है होगा, एकदम से सूखा पड़ गया होगा, जल लोगों को नहीं मिला तो धीरे धीरे सभ्यता का अंत हो गया, या फिर वनों की कटाई बहुत ज़्यादा हो गई तो जलवायु में तो गड़बड़ियाँ होंगी ही, या फिर हो सकता है कि बहुत अत्यधिक बाढ़ आ गया होगा तो लोगों की जान माल की हानि हुई होगी तो लोग तितर बितर हो गए होंगे, नदियाँ सूख गई होगी। तो कुछ इतिहासकार प्राकृतिक आपदा मानते हैं इसको और कुछ इतिहासकार मानते हैं कि लोगों ने इस स्थान को त्याग दिया। ठीक है, इस तरीके से हड़प्पा सभ्यता का अंत होता है। दो मतलब कुछ इतिहासकारों के दो मत रहे हैं। ठीक है, अब हड़प्पा सभ्यता की खोज यहाँ पे एक पॉइंट है आप लोगों का। ठीक है, अब बात करते हैं कि अलेक्जेंडर कनिंघम को पुरातत्व विभाग का जनक माना गया। ये मैंने इसलिए लिखा है, एमसीक्यूज में पूछ लिया जाता है कि पुरातत्व विभाग का जनक किसे माना जाता है इतिहास मतलब इंडिया में, तो वो अलेक्जेंडर कनिंघम को माना जाता है, रट्टा मार लेना। दूसरा पॉइंट है, पढ़ो क्या लिखा है मैंने साथ साथ मेरे, इन्होंने सर्वप्रथम अपनी रिपोर्ट जारी की थी। कुछ मोहर मिलने के पश्चात उन्होंने ध्यान तो दिया, लेकिन उनका काल खंड का पता लगाने में असफल रहे, क्योंकि उनका भी मानना था कि भारत के इतिहास का प्रारंभ गंगा की घाटी से हुआ है। ठीक है, उनका मानना था कि भाई गंगा की घाटी से हुआ है, वहाँ पे हम लोग खोजबीन करेंगे, वहाँ पे जो सभ्यता थी वो भारत की सबसे प्रथम सभ्यता थी, तो कहीं और पे खोजबीन क्यों करें। लेकिन जब उन्हें कुछ सिक्के प्राप्त हुए तो उनका थोड़ा दिमाग खनका, ठीक है, कि भाई क्या हो रहा है यहाँ पे, कुछ हो सकता है, तो खोजबीन जारी करते हैं यहाँ पे। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज इस प्रकार से शुरू हुई थी। ठीक है, 1921 में जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की है। पहले ही बता चुका है, ये सॉरी मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने किया। और अगर पूछ लिया जाए किसके नेतृत्व में, तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में। ठीक है, अब चलो अब इस वीडियो के अंत की ओर, लेकिन कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं उसके पहले। आ, सबसे पहला एमसीक्यू है 1944 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के director general R E M Wheeler थे। ये आप लोगों के बुक में है कि नहीं है मुझे नहीं पता, क्योंकि मैंने ये नोट कुछ दिन पहले बनाया था और पढ़ने के दौरान मुझे जो जो लगा कि एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं ये मैंने नोट करते गई। ये शायद आप लोगों के बुक में हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो आप लोग जीके के कुछ किताब उठा सकते हैं, कुछ आप लोग एक्स्ट्रा भी पढ़ सकते हैं हड़प्पा सभ्यता के बारे में, और उसको अगर आप लोग अपने आंसर में ऐड करें तो जो एग्जामिनर होगा वो सोचेगा कि नहीं भाई इस बच्चे की तैयारी अधिक है, अच्छी रही है, तो थोड़ा सा मार्क्स एक्स्ट्रा मिलने के चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि उपमहाद्वीप के विभाजन के बाद सभ्यता का प्रमुख स्थल पाकिस्तान के क्षेत्र में। जब आ, हमारा विभाजन हुआ, बांग्लादेश तो बाद में बना, लेकिन जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो हड़प्पा सभ्यता का अधिक भाग जो है वो पाकिस्तान के क्षेत्र में पड़ा है। ये आप लोग मैप देख के समझ चुके होंगे अभी तक। तीसरा पॉइंट है कि भारत में बनावली, कालीबंगन, राखीगढ़, धौलावीरा और नागेश्वर है। हड़प्पा सभ्यता का मुख्य शहर जो कि इंडिया में है वो कौन कौन सा है? बनावली, कालीबंगन, राखीगढ़ और धौलावीरा। 1980 से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभ्यता की खोज को लेकर रुचि बढ़ने लगी। जब देखा गया 1921 में इस शहर को खोजा, इस सभ्यता को खोजा गया, 1922 में चीज़ें स्पष्ट होने लगी, तो अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर लोग रुचि लेने लगे कि अरे भाई यहाँ पे इतनी पुरानी सभ्यता है, इतना नगरीय विकास हुआ है वहाँ पे इंडिया में, तो चलो थोड़ा इंटरेस्ट लेते हैं, पढ़ते हैं, जानते हैं। वहाँ के इतिहासकारों ने बहुत इसको समझने के लिए अपना दिमाग लगाना शुरू किया, ठीक है। अब चलो खोज का वर्गीकरण, ये भी एक पॉइंट है आप लोगों के बुक में। आ, खोज का वर्गीकरण, प्रयुक्त पदार्थ, पत्थर, मिट्टी, धातु, हाथी दांत। खोज का वर्गीकरण कैसे किया जाता है वो आप लोगों को समझना है। उपयोगिता के आधार पर औजार, आभूषण, अनुष्ठानिक प्रयोग, मतलब खोज, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि पुरातत्विक जो चीज़ें हैं, पुरानी चीज़ें हैं, उनके आधार पर हम इतिहास को समझ पाने में हमें सुविधा होती है। जैसे उस दौरान का इतिहास, उस दौरान की चीज़ें, वस्तुएं, मृदभांड, मनके, बाट, अस्थियाँ, आवास, कोई भी साक्ष्य, तो उनका वर्गीकरण किया गया है प्रयुक्त पदार्थ के आधार पर, जिसका प्रयोग होता था, प्रयुक्त पदार्थ पत्थर, मिट्टी, धातु, हाथी दांत, और प्रयोग के आधार पर औजार, आभूषण, अनुष्ठानिक चीज़ें, तो इनके आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया। अब पुरावस्तुएं कौन कौन सी रही, तो मोहर, शंक्वाकार वस्तु, आदि शिव मोहर, नर्तकी, कांस्य मूर्ति, मोहनजोदड़ो में मिली है ये चीज़ें, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये पूरा का पूरा चैप्टर। कहीं भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। मैंने ये टेक्निक अपनाया आप लोगों के सामने कि एक कहानी की तरह से समझाऊं, क्योंकि बच्चों के मन में ये रहता है कि यार हिस्ट्री में इतने साल याद करने पड़ते हैं, कुछ समझ नहीं आता है। लेकिन हम जब कहानी एक सुनते हैं ना तो कहानी हमारे दिमाग में बहुत अच्छे से बैठ जाती है। तो मैंने ये टेक्निक अपनाया कि कहानी की तरह आप लोगों को समझाऊँ कि उस दौरान क्या था, लोग क्या सोचते थे, लोग क्या करते थे, लोग क्या खाते थे, कहाँ से फसल पैदा करते थे। तो इस तरीके से चीज़ें आसानी से समझ आ जाती है। और एक काम करने की मैंने बहुत कोशिश की, MCQs पे मैंने आप लोगों का ध्यान बैठा दिया है कि कैसे MCQs पूछे जाते हैं। तो आप लोगों को कहीं भी दिक्कत होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को बहुत जल्दी से शेयर कर देना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलना। तो बस आज के लिए इतना ही।